इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Nutracology Probiotic Capsule सुरक्षित और सौम्य सामग्री के साथ तैयार किया गया है। पूरक में संरक्षक नहीं है और यह सोया मुक्त, खमीर मुक्त, चीनी मुक्त, जीएमओ मुक्त, ग्लूटेन मुक्त और डेयरी मुक्त है। इसका उपयोग प्रतिरक्षा में सुधार के लिए किया जाता है। एक स्वस्थ आंत एक खुश आंत है, इसलिए न्यूट्राकोलॉजी आपके लिए प्रोबायोटिक सप्लीमेंट लाता है जो पाचन संबंधी परेशानी से राहत दिलाने में मदद करता है। ये चौदह बैक्टीरियल असुविधाओं को दूर करने के लिए शक्तिशाली प्रीबायोटिक्स प्रदान करता है। ये स्वस्थ आंत्र क्रिया को बढ़ावा देने में भी मदद करता है। प्रोबायोटिक्स जीवित सूक्ष्म जीव हैं जिनका सेवन किण्वित खाद्य पदार्थों या पूरक के माध्यम से किया जा सकता है। वे आंत बैक्टीरिया के स्वस्थ संतुलन को बढ़ावा देने में मदद करते हैं और कई प्रकार के स्वास्थ्य लाभों से जुड़े हुए हैं। इनमें वजन घटाने, पाचन स्वास्थ्य, प्रतिरक्षा कार्य और अधिक के लिए लाभ शामिल हैं। Nutracology 50 बिलियन प्रोबायोटिक्स 100% प्राकृतिक अवयवों के साथ तैयार किया गया है और तीसरे पक्ष की प्रयोगशालाओं में स्वतंत्र रूप से परीक्षण किया गया है। प्रोबायोटिक्स अनुपूरक गैर जीएमओ, ग्लूटेन मुक्त और चीनी, सोया, खमीर, अंडा, गेहूं, मक्का, मूंगफली, मछली, शंख, मैग्नीशियम स्टीयरेट, कृत्रिम सामग्री, भराव, बाइंडर और संरक्षक से मुक्त है।
चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, स्वस्थ पाचन को बढ़ावा देने में मदद करता है। दो, प्रतिरक्षा में सुधार करने में मदद करता है। तीन, पोषक तत्वों के अवशोषण को बढ़ाने में मदद करता है। चार, प्रोबायोटिक्स पाचन तंत्र में अनुकूल बैक्टीरिया को संतुलित करने में मदद करते हैं। पाँच, कुछ प्रोबायोटिक स्ट्रेन आपके दिल को स्वस्थ रखने में मदद कर सकते हैं। छह, आपके शरीर को भोजन पचाने में मदद करता है। सात, खराब बैक्टीरिया को नियंत्रण से बाहर होने और आपको बीमार होने से बचाएं। आठ, विटामिन को संश्लेषित करने में मदद करता है। नौ, आपके द्वारा खाए गए यानी कि भोजन या पेय के माध्यम से खराब बैक्टीरिया को आपके रक्त में प्रवेश करने से रोकने के लिए आपकी आंत में मौजूद कोशिकाओं को समर्थन देने में मदद करता है। दस, पूर्ण प्राकृतिक प्रोबायोटिक्स अनुकूल आंत्र वनस्पति की स्थापना और रखरखाव के लिए सहायता प्रदान करते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।